दोस्तों, आज हम आपको bataenge kaise आप किसी के भी status को download kar sakte hain। जी हाँ दोस्तों, आप अपने WhatsApp se kisi के भी status को download kar sakte hain ek click में, और वो भी पूरे आसानी से। तो आप इस video को पूरी लास्ट तक देखें। तो चलिए दोस्तों, इसके लिए आप आपको एक छोटी सी ऐप download करनी पड़ेगी। तो चलिए इसके लिए मैं अपने प्ले स्टोर को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ और हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं स्टेटस सेवर। तो चलिए यहाँ पे सबसे ऊपर में स्टेटस सेवर सर्च के ऊपर आ गया है, तो मैं इसे यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ। और क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, जो ये चार नंबर में ऐप है स्टेटस सेवर, आप अच्छे से लोगो देख लीजिए। मैं इसको यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ और क्लिक करने के बाद देख लीजिए ये स्टेटस सेवर, इसके जो ऐप का जो लोगो है इसमें स्टेटस लिखा हुआ है। तो आप इसकी रेटिंग देख सकते हैं, फोर पॉइंट फोर की रेटिंग है और मात्र चार एम बी की ऐप है और इसे पचास मिलियन से ज़्यादा बार download किया गया है। तो अच्छी ऐप है दोस्तों और इससे कोई भी आपका डाटा लीक नहीं होगा। और सबसे अच्छी बात है कि मात्र चार एम बी की ऐप है और पचास मिलियन से ज़्यादा बार download किया गया है। तो चलिए हम इसे यहाँ से इंस्टॉल कर लेते हैं। दोस्तों ऐप इंस्टॉल हो गया है, मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ परमिशन मांग रहा है, हम इसे यहाँ से अलाउ कर देंगे। इस परमिशन को देने से हमारा कोई भी नुकसान नहीं है। तो चलिए हम इसे यहाँ से अलाउ कर देते हैं और अलाउ करने के बाद यहाँ पे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद अब हमारा काम ख़त्म हो गया, हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। बस यहाँ पे जो हिंदी और इंग्लिश एक लैंग्वेज है, इसमें से हम अपने एक लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेते हैं। मैं इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ, आप चाहे तो हिंदी भी कर सकते हैं। तो चलिए हम इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट करके ओके गो पे क्लिक कर देते हैं और बस हम यहाँ से होम पेज पे आ जाते हैं। इसके बाद हम अपने WhatsApp को ओपन कर लेते हैं। देखिए मैं यहाँ से अपने WhatsApp को ओपन कर लेता हूँ और अपने WhatsApp को ओपन करने के बाद हम अपने status में चले जाते हैं। और status में जाने के बाद इसमें से जो भी status हमें download करना हो उस status को हम एक बार देख लेंगे। तो चलिए हम यहाँ से एक बार इस किसी भी एक status को क्लिक कर लेते हैं। तो चलिए हम इसे यहाँ से क्लिक कर लिए और क्लिक करने के बाद देखिए ये status चल रहा है। अब हम इसे यहाँ से बैक कर लेंगे और बैक करने के बाद हम होम पेज पे आ जाते हैं। होम पेज पे आने के बाद हम फिर से हम हमें वही एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं जो अभी download किए थे। तो चलिए हम इसे यहाँ से ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद ये WhatsApp और डबल WhatsApp, मेरा दो, दो WhatsApp है इसीलिए यहाँ पे दिखा रहा है, तो मैं डबल WhatsApp को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए सबसे ऊपर में मैंने जो अभी देखा था यहाँ पे ये video का देखिए एक क्लिक टाइप का बना हुआ आ रहा है, मैं यही status अभी वहाँ पे देखा था, तो ये यहाँ पे आ गया, तो मैं इसे यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों यही status अभी आपके सामने मैंने वहाँ पे चलाया था। तो चलिए इसे मैं यहाँ से आपको download करके दिखाता हूँ। तो देखिए ये बीच में download का ऑप्शन है, मैं इसे यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ।
क्लिक करने के बाद देखिए बिल्कुल आसानी से और बहुत जल्दी download हो गया है। मैं इसे यहाँ से ओके कर लेता हूँ। और download करने के बाद यहाँ आपको एक ऐड देखने के लिए मिलेगा, हम इसे यहाँ से कट कर देंगे। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं हम अपने फ़ोन के गैलरी में कि ये जो स्टेटस है download हुआ है या नहीं हुआ है। तो इसके लिए हम अपने फ़ोटो गैलरी को ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद देखिए मैं यहाँ से एल्बम में जाता हूँ और एल्बम में जाने के बाद यहाँ से रियली यूज्ड एल्बम है, इसमें क्लिक करता हूँ और स्टेटस download फोल्डर है, मैं इसे यहाँ से क्लिक करता हूँ और देखिए ये स्टेटस download हो गया। मैं इसे चला के भी दिखा देता हूँ। इस तरह से आप भी किसी के भी स्टेटस को एक क्लिक में download कर सकते हैं। तो अगर video अच्छी लगी है तो video को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक ऐसे ही यूजफुल ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।